आईए दोस्तों मेरे चैनल होमेपेथिक फिजिशन में एक बार फिर से आपका पुना हारदिक स्वाकत है आज मैं यानि डॉक्टर जेपी सिंग आप सबों को उल्टी वो मिचली खास कर यात्रा करने के दौरान उल्टी होने और उसके होमेपेथिक उपचार के बारे में बात करूँगा आपसे दोस्तों इस वीडियो को अम तक देखना ना बूले ताकि इस समस्या का सही समाधान पा सके आप अगर आप मेरी चैनल के इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करते चले साथ ही बगल की वेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिपिकेशन आपको समसर में पर मिलता रहे तो आए दोस्तों स्टार्ट करते हैं दोस्तों कई व्यक्तियों को रेल, बस, नाव, जहाज आदी में यात्रा करने पर जी मिशलाने लगता है पहाडों की घुमावदार यात्रा हो या नॉर्मल रेल या बस की यात्रा के दौरान उल्टी होई जाती है वैसे ही बीमारी सबको नहीं होती है परंतु कुछ लोग इससे ग्रसित है इन्हें यात्रा के दौरान नीबू चूसना वह मुह में इलाइची रखना लाबदायक महसूस होता है आईए उल्टी के दौरान दिखने वाले कुछ खास लक्षन वह उसकी होमिपेथिक दवा के बारे में चर्चा करते है अगर साधारनत्या कार, बस, हवाई जहाज या रेल गाड़ी से यात्रा करने के दौरान आपको उल्टी हो जाती है तो होमिपेथ की one and only medicine कोकुलस इंडिका ही कामाती है ऐसे में यात्री को, यात्रा के दौरान कोकुलस इंडिका 30 जियां दोस्तों, कोकुलस इंडिका 30 की दो बुंदे हर ए घंटे बार तीन-चार खुराग तक दे, इससे आराम आजाएगा और इस बिमारी से सदा के लिए छुटकारा पाना हो तो कॉकुलस इंडिका 30 की दो-तीन बुंदे, रूज तीन बार, सुबह, दो पहर और शाम लगतार एक से डेड़ महीना तक ले, इससे आपको अप प्रत्यासित लाव मिलेगा कुछ लोगों को सिगरेट का धुआ अच्छा नहीं लगता है उससे सिगरेट का धुआ लगते ही चक्कर आने लगता है जी मिचलाने लगता है तो घबडाने की जरुरत बिलकुल नहीं है दोस्तों ऐसे रोगी को इस्टैफिसगेरिया 30 की 2-3 भुंदे हर आधे गंटे बाद उसे 3-4 खुराग तक दें बाद में इस बिमारी से छोटकारा पाने के लिए इस्टैफिसगेरिया 30 की 2 भुंदे रोज 3 बार सुबह दो पर और शाम लगतार 15-20 दिनों तक ले इससे आपको आश्चर जेजनक फायदा होता दिखेगा अगर आखे बंद करने पानी पीने या पानी की और देखने मात्र से ही आपको मिचली या उल्टी आए तो थेरेजिनम थटे ही जी हाँ दोस्तों थायरेडिनम 30 की 2 भुंदे रोज 3 बार सुबह दो पर और शाम लगतार 15-20 दिन तक ले इससे आपको चमतकारिक फायदा होता दिखेगा अगर आप हमेशा खटे ढगार या उल्टी होने से परिशान है और कम सोने के कारण ऐसा ज़्यादा हो तो नक्स भौमी का थटी नक्स भौमी का थटी को ना बोले दोस्तों इसकी दो बुंदे दीन में रोज 3 बार सेवन करें इससे आपको खटी ढगार वा उल्टी से सदा के लिए छुटकारा मिल जाएगा आईए दोस्तों एक बर पुना आग रहा है अगर आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और लाइक करता चले ताकि मेरा हर नया अपडेट आप तक पहुँचता रहे कि आईए मिलते हैं अगले एपिशोड में एक और नहीं भीमारी और उसके होमेपेथिक इलाज के साथ थैंक्स